नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Kuchaman online classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे महत्वपूर्ण 30 विलोम शब्द। 30 विलोम शब्द से संबंधित जो भी प्रश्न एग्जामों के अंदर पूछे गए हैं हाल ही के अंदर या आगे पूछे जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे आपके लिए सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। तो आप वीडियो को अंत तक देखते रहें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले हर न्यू वीडियो की आपको जानकारी मिलती रहे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, इनमें से किस विकल्प में सही विलोम युग्म है? विज्ञ अभिज्ञ, राग द्वेष, कटु तिक्त, उग्र व्यग्र। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ऑप्शन बी राग द्वेष, ये यहाँ पे क्या है? सही है, सही विलोम शब्द है, राग का द्वेष होता है। बाकी तीनों के तीनों है वो गलत विलोम शब्द है। दोस्तों तीस क्वेश्चन है इस वीडियो के अंदर, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सभी क्वेश्चन है वो पुरानी एग्जामों के अंदर जो गत एग्जाम हुई है उनके अंदर पूछे गए क्वेश्चन है और बार बार ये क्वेश्चन है जो एग्जामों के अंदर रिपीटेड होते रहते हैं, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जो तीस क्वेश्चन है इनको ध्यान से देखते रहे। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, सामिष का विलोम शब्द है आमिष, प्रामिष, निरामिष या अमिष। तो दोस्तों जो सामिष है इसका विलोम शब्द क्या होगा? सामिष का विलोम शब्द होगा निरामिष। याद रखना है सामिष का निरामिष। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वेष्टि शब्द का विलोम क्या होगा? वृष्टि, समष्टि, दृष्टि या अक्षी। पूछा किसका है? वेष्टि का। तो दोस्तों वेष्टि होगा, इसका जो विलोम शब्द होगा वो होगा समष्टि। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही रहेगा। वेष्टि का होता है समष्टि। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर चार, इनमें से कौन सा विलोम युग्म सही नहीं है? प्राचीन, अवराचीन, स्थावर, जंगम, रित, अनरित, लौकिक, सांसारिक। तो दोस्तों कौन सा है जो सही नहीं है? यहां पे सही नहीं है वो पूछा गया है। तो दोस्तों ऑप्शन डी आपका सही रहेगा, लौकिक सांसारिक, ये क्या है? गलत विलोम शब्द है। बाकी तीनों के तीनों जो विलोम शब्द है वो सही विलोम शब्द है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निर्मल का विलोम शब्द है विमल, सलीन, मलिन, नीरस। तो निर्मल है इसका विलोम शब्द क्या होगा? निर्मल का विलोम शब्द होता है दोस्तों मलिन। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही रहेगा। निर्मल शब्द है इसका विलोम शब्द होगा मलिन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुच्छ का विलोम होगा वितेज, अतुलनीय, महान, निस्तेज। तो तुच्छ है इसका विलोम शब्द होता है दोस्तों महान। क्या होता है? महान।
तुच्छ का विलोम शब्द महान होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन, परितोष का विलोम शब्द होगा सम्मानित, स्वीतोष, दंड, पारितोषिक। तो दोस्तों परितोष है, इसका विलोम शब्द क्या होता है? इसका होता है दोस्तों दंड। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ, आकाश का विलोम शब्द होगा जमीन, भूमि, पाताल, गगन। आकाश है, आकाश का विलोम शब्द क्या होता है? बहुत ही सिंपल है और शायद एग्जाम में इससे ज्यादा कोई विलोम शब्द पूछा भी नहीं गया है। सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला विलोम शब्द है। इसका राइट जो आकाश का विलोम शब्द होता है वो होता है पाताल। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही रहेगा। जमीन, भूमि और गगन ये आकाश के विलोम शब्द नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। अनुराग का सही विलोम है। यहां पे पूछा है कि अनुराग है, इसका सही विलोम क्या होगा? वैराग्य, वीतराग, विराग, अराग। तो दोस्तों अनुराग का जो सही विलोम होता है वो होता है विराग। ऑप्शन सी यहां पे आपका सही रहेगा, अनुराग का विराग। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। दस नंबर क्वेश्चन है, पंडित शब्द का विलोम होगा अज्ञानी, मूढ़, मूर्ख, अनाड़ी। क्या होगा दोस्तों पंडित शब्द का? तो पंडित जिसे ज्ञानवान को हम कहते हैं, उसी प्रकार इसका विलोम शब्द होगा मूर्ख। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही रहेगा। दोस्तों आपसे एक बात कहना चाहता हूं कि इस वीडियो को आप लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सभी अभ्यर्थी जो किसी न किसी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनके पास ये वीडियो पहुंच सके और वो इस वीडियो का फायदा उठा सके। ये तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार-बार एग्जामों के अंदर पूछे जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्षणिक शब्द का विलोम होगा शाश्वत, नश-, नश्वर, सनातन, अमर। तो क्षणिक शब्द है, इसका विलोम शब्द क्या होगा? तो क्षणिक का दोस्तों विलोम शब्द होता है शाश्वत। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। मुख्य का विलोम होगा, तो मुख्य का विलोम क्या होगा दोस्तों? गौण, प्रमुख, प्रधान है। मुख्य का होता है दोस्तों गौण। क्या होता है? मुख्य गौण। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। संकीर्ण का सही विलोम शब्द होगा विस्तीर्ण, विदीर्ण, विशाल, कोई नहीं है। तो संकीर्ण है, इसका विलोम शब्द क्या होगा दोस्तों? इसका होगा विस्तीर्ण। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा, संकीर्ण, विस्तीर्ण। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
दाता शब्द का विलोम नहीं है। यहां पे यह पूछा गया है कि इनमें से कौन सा शब्द है जो दाता शब्द का विलोम नहीं है। दानी, कृपण, कंजूस, सोम। तो दोस्तों दाता है, इसका विलोम शब्द कौन सा होगा? दाता और दानी दोनों ही सेम है, तो यहां पे दानी, दानी शब्द है जो दाता का क्या है, पर्यायवाची है, विलोम शब्द नहीं है दोस्तों। और कृपण, कंजूस, सोम ये तीनों के तीनों दाता के विलोम शब्द है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। उत्कर्ष शब्द का विलोम है अपकर्ष, विकास, उन्नति, प्रगति। तो क्या होगा उत्कर्ष का? तो उत्कर्ष का होता है अपकर्ष। क्या होता है? अपकर्ष। उत्कर्ष शब्द का विलोम होता है अपकर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह। शूद्र का विलोम होगा मंडन, विराट, खोटा या छोटा। तो शूद्र होता है, इसका विलोम शब्द होगा आपके शूद्र का होता है दोस्तों विराट। ऑप्शन बी आपका यहां पे सही रहेगा, शूद्र विराट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह। प्रीतिची का विलोम है प्राची, विप्राची, अप्रीतिची, विपरीची। क्या होगा दोस्तों प्रीतिची का विलोम? तो प्रीतिची का विलोम होता है प्राची। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको आप दिमाग में सेट कर ले, इसको रट ले। प्रीतिची का विलोम होगा प्राची। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह। ममत्व का विलोम है प्रेम, प्रत्वय, घृणा, नफरत। जो ममत्व है इसका विलोम शब्द क्या होगा? तो दोस्तों ममत्व का होता है प्रत्वय। ऑप्शन बी आपका यहां पे सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। रत का विलोम है अरत, संन्यास, मग्न, विरत। तो रत का विलोम शब्द क्या होता है? रत का होता है दोस्तों विरत। ऑप्शन डी आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस। योग का विलोम है वियोग, अयोग, नष्ट, खत्म। तो योग का विलोम शब्द क्या है दोस्तों? तो योग का विलोम शब्द होता है वियोग। ऑप्शन ए आपका यहां पे सही रहेगा। योग का क्या होता है? वियोग होता है विलोम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर इक्कीस। पुष्ट का विलोम नम, क्षीण, पतला, दर्द। पुष्ट का विलोम क्या होता है? तो दोस्तों पुष्ट है, इसका विलोम शब्द होता है वो होता है क्षीण। क्या होता है? क्षीण। ऑप्शन बी सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ। प्रज्ञ का विलोम होगा? मूड, अप्रज्ञ, विज्ञ, ज्ञ। जो प्रज्ञ है इसका विलोम क्या होगा? तो प्रज्ञ का विलोम शब्द होता है मूड। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही रहेगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो या विलोम शब्द का ये वीडियो है, जो क्वेश्चन है, आपको ये पसंद आ रहे हैं तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें। और दोस्तों लाइक करने के साथ साथ आप अपने फेसबुक हो या व्हाट्सएप हो या अदर कोई भी सोशल साइट जो आप यूज करते हो उस पर इसके लिंक को एक बार अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, जिससे सभी के पास ये वीडियो पहुंच सके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। सुमका का विलोम होगा हर्ष, उदार, अशुम, विशाल। जो सुमका है इसका विलोम क्या होगा? तो सुमका का दोस्तों विलोम होता है उधार। क्या होता है? उधार। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस, अनुकूल का विलोम है प्रतिकूल, प्रतिलोम, अकुल, अनुकूल। अनुकूल है इसका विलोम क्या होगा? सिंपल है, जैसे आकाश का था उसी प्रकार यह भी बहुत बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। इसका जो विलोम होता है वो होता है प्रतिकूल, अनुकूल का प्रतिकूल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पच्चीस की तरफ। मर्त्य या मृत्यु का विलोम होगा। यहाँ पे मर्त्य भी लिखा हुआ है लेकिन मृत्यु समझ लो, मृत्यु का विलोम होगा विमर्त्य, अमर्त्य, अमर, विमर। तो दोस्तों मृत्यु का क्या होता है? अमर होता है। ऑप्शन है आपका सही रहेगा, मृत्यु का विलोम होता है अमर, या मर्त्य दिया हुआ हो, मृत्यु दिया हुआ हो, ध्यान रखना है अमर होगा। इस शब्द का ध्यान रखना है क्योंकि ये हाल ही में बहुत बार एग्जामों में ये शब्द पूछा गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, वेमन से का विलोम मनस्थ, अवैमनस्य, वे विवेमन से, सोमन से। वेमन से का विलोम शब्द क्या होगा? तो दोस्तों वेमन से है, इसका विलोम शब्द होता है वो होता है सोमन से। ऑप्शन दे आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, चिरंतन का विलोम है चीर, अंत, नश्वर, वी, चिरंतन। जो चिरंतन है इसका विलोम क्या होगा? सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है। तो दोस्तों चिरंतन होता है, इसका जो विलोम होता है वो होता है नश्वर। ऑप्शन है आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, निषिद्ध का विलोम है कर्मठ, वीत, ग्रहण, निषिद्ध। तो निषिद्ध है इसका विलोम क्या होगा? निषिद्ध का विहित। निषिद्ध का क्या होता है? विहित। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस, बर्बर का विलोम है सभ्य, दयावान, अबर्बर, विबर्बर। तो बर्बर का क्या होता है? सभ्य होता है दोस्तों, बर्बर का विलोम होता है सभ्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीस, अंगीकार का विलोम है व्यंगीकार, तिरस्कृत, स्वीकार, तिरोभाव। तो अंगीकार का विलोम शब्द क्या होता है? तिरस्कृत। याद रखना है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये। अंगीकार है, इसका अंगीकृत हो या अंगीकार हो, इसका विलोम होता है तिरस्कृत। और नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन है इस वीडियो का हमारा, वो है बुलंद का विलोम दब्बू, कायर, निम्न, अधम। तो दोस्तों बुलंद शब्द है, इसका विलोम क्या होता है? वो होता है निम्न। ऑप्शन से आपका यहाँ पे सही रहेगा। तो दोस्तों आप सभी बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिलेगा जिसके अंदर आप कमेंट कीजिए और बताइए कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और लाइक करने के साथ-साथ इस वीडियो को शेयर करके अपने सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाएं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।